कैसे करें शिमला मिर्च और हरी मिर्च की खेती, पूरी जानकारी आपको दिलाते हैं।
शिमला मिर्च जिसे अंग्रेजी में कैप्सिकम कहते हैं, उसकी खेती कम मेहनत और कम लागत में अच्छा मुनाफा दे सकती है। अपने प्रदेश झारखंड का वातावरण इसकी खेती के लिए काफी अनुकूल है। अपने प्रदेश में इसकी खेती के लिए अगस्त सितंबर या फिर फरवरी मार्च का महीना उत्तम होता है। जो किसान भाई इसकी खेती पॉली हाउस में करते हैं, उन्हें इनके बीजों की बुआई अक्टूबर के महीने में कर देनी चाहिए।
देखिए, शिमला मिर्च या मिर्च दोनों तो एक ही तरह की चीज़ें हैं, सिर्फ इसका उत्पाद थोड़ा अलग होता है। दोनों अगर हम वैज्ञानिक भाषा में कहें तो एक ही जेनस है, स्पेसीज अलग हैं। तो इसमें होता क्या है कि जो मिर्च की जहाँ तक बात करते हैं तो इसको तो लगाने का आम तौर पर तीन सीजन होता है। जब मिर्चा की बात हम करते हैं, एक तो अगर हम अर्ली लगाते हैं तो मई जून में लगाते हैं, जो बरसात में इसकी फली तीता मिर्च वाली जो हरी मिर्च उसका आ जाता है। दूसरा किसान भाइयों, जब रबी के लिए लगाते हैं तो हम लोग जुलाई अगस्त में इसकी बुआई करते हैं, और जब बसंत सीजन के लिए करते हैं तब हम लोग इसको जनवरी फरवरी में बुआई करते हैं। लेकिन शिमला मिर्च का जहाँ तक सवाल है तो इसकी बुआई का जो समय होता है अगस्त सितंबर या फिर फरवरी मार्च का। लेकिन अगर पॉली हाउस में हमारे किसान भाई करना चाहते हैं, क्योंकि शिमला मिर्च का अगर बहुत अच्छा क्वालिटी उत्पाद लेना है और सही में मूल्य लेना है तो पॉली हाउस में इसकी बहुत अच्छी खेती हो सकती है, और वो ये सितंबर अक्टूबर का महीना बहुत अच्छा उपयुक्त है इसकी बुआई के लिए। देखिए, पॉली हाउस में अगर शिमला मिर्च के हमारे किसान भाई खेती करना चाहेंगे तो नेचुरली वेंटिलेटेड पॉली हाउस होता है। उसमें होता यह है कि साइड का छः फीट सात फीट जो ऊंचाई तक होता है वो फोल्डेबल होता है, मुड़ने वाला प्लास्टिक, और उसके अंदर से जो फिक्स होता है वो इंसेक्ट प्रूफ नेट होता है, यानी इंसेक्ट उसके अंदर नहीं जाएंगे। और जो प्लास्टिक का सीट होगा वो मोड़ के ऊपर चढ़ा देंगे, दिन के समय में, रात के समय में ढक देंगे, इस तरह का होता है। फिर ऊपर में भी एक पोर्शन होता है एक मीटर की चौड़ाई का, दो तीन जगह बीच में पॉली हाउस में, जिससे हवा का संचार होते रहता है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है नेचुरली वेंटिलेटेड। तो ये बहुत उपयुक्त है। गर्मी में तो थोड़ी सी गर्मी अंदर का तापमान बढ़ जाता है, इसमें नहीं हो पाती इसकी खेती, लेकिन बरसात में और रबी में इसकी बहुत अच्छे से खेती हो सकती है। और चूँकि पॉली हाउस या नेट हाउस में करेंगे हमारे किसान भाई, तो शिमला मिर्च जो है, जो विषाणु जनित रोग है, जिसमें लीफ सिकुड़ने वाली रोग होता है, लीफ कर्ल लीफ मोजाइक जो रोग होता है, इससे बहुत सेंसिटिव होता है। अगर पूरे फसल को नहीं भी ख़त्म करता है तो कम से कम उत्पादन को प्रभावित तो ज़रूर करता है। तो हमारे किसान भाइयों, अगर किसान पॉली हाउस में इसकी खेती करेंगे तो क्वालिटी आएगी। दूसरी बात हम बोले, इंसेक्ट से तो सुरक्षा होगा, वायरल रोग से सुरक्षा होगा। दूसरा है पॉली हाउस का क्वालिटी भी अच्छा होता है। बाहर में वही प्रभेद को लगाएंगे और फिर पॉली हाउस में लगाएंगे तो दोनों का टेस्ट और साइज और जो उसका जो जैसे शिमला मिर्च की बात हम करते हैं तो जितना टाइट शिमला मिर्च होता है बाज़ार में उतना जल्दी बिकता है, लोग लाइक करते हैं, मूल्य भी अधिक मिलता है, तो उसको क्वालिटी के दायरे में लाते हैं, तो ये बहुत अच्छा होता है। तो हमारे किसान भाई चाहें तो उस तरीके से कर सकते हैं। अब पॉली हाउस में ड्रिप की आवश्यकता होती है, ड्रिप सिंचाई ही हम लोग रिकमेंड करते हैं। पॉली हाउस में फ्लड सिंचाई का रिकमेंडेशन नहीं किया जाता है। शिमला मिर्च की तो वही प्रभेद अंदर और बाहर भी हो सकता है, लेकिन पॉली हाउस में जब भी करें तो चूँकि पॉली हाउस एक महँगा आइटम है तो उसलिए वहाँ पे लोग हाइब्रिड प्रभेद ही करें, चाहे प्राइवेट के करे या भारत नाम का प्रभेद है, इंदिरा है उसका करे या किसी अन्य प्रभेद का करे। ओपन में कर सकते हैं तो हाइब्रिड भी कर सकते हैं। उसके अलावा कैलिफोर्निया अंडर, येलो अंडर, इस तरह के बहुत सारे प्रभेद हैं, किसी का भी चयन करके हमारे किसान भाई इसकी खेती कर सकते हैं। जैसे आरका मोहिनी है, आरका गौरव है, इस सब का भी चयन करके खेती कर सकते हैं। लेकिन जब हम मिर्ची की बात करें तो पॉली हाउस में ना करें, इसको ओपन में ही करें। आंध्रा ज्योति है, पूसा सदाबहार है, पूसा ज्वाला है, एन पी फोर्टी सिक्स है, इस तरह के बहुत सारे प्रभेद हैं और भी आरका सीरीज के भी प्रभेद हैं। हमारे किसान भाई किसी का कर सकते हैं, हाइब्रिड भी उपलब्ध है, उसका भी करें। एक चीज़ विशेष ध्यान रखें, चूँकि ये मेरा जो मिर्च या शिमला मिर्च है ये विषाणु जनित यानी वायरस रोग से बहुत ससेप्टेबल होता है, लीफ कर्ल खासकर वायरस से बहुत ज़्यादा, जिसमें एफिड, जैसिड या व्हाइट प्लाई का अटैक होता है। तो हम किसानों भाई सहयोग करेंगे, इसके रोग रोधी किस्म उपलब्ध हैं। जब भी वो बीज खरीदने किसी संस्थान या किसी दुकान पे जाएं तो पहले रोग रोधी किस्म है या नहीं ये देख ले तभी खरीदे, तो उनका कीटनाशक के छिड़काव से भी बचेंगे और सफलतापूर्वक अच्छा क्वालिटी उत्पाद भी वो अपने खेतों में उपजा पाएंगे।